Hello everyone, myself Naveen Kumar और एक कंपनी है जो कि प्रिसीजन इंजीनियरिंग के सेक्टर में काम करती है। जो हम लोग इंजन्स, मोटर्स या फिर जो मशीन्स देखते हैं उनके अंदर में काफ़ी सारे ऐसे पार्ट्स होते हैं जो कि काफ़ी प्रिसीजन के साथ में बनाने पड़ते हैं, अदरवाइज़ वो यूजुअली काम नहीं करेंगे। तो उसी टाइप के प्रिसीजन के साथ में जो पार्ट्स होते हैं, कुछ पार्ट्स उनको बनाने का काम करती है। कंपनी का नाम है Gala Precision Engineering. जैसे कि यहाँ पर हम लोग स्क्रीन के ऊपर में देख पा रहे हैं, ये काफ़ी सारे स्प्रिंग हो गए, जो डिस्क्स हो गई, जो कि इंजन्स के अंदर में काम आती हैं, तो वो प्रोडक्ट्स कंपनी बनाती है जो कि इंजन्स, मोटर्स वगैरह में काम आते हैं, जो कि अलग अलग इंडस्ट्रीज़ के अंदर में, जैसे एग्रीकल्चर इंडस्ट्री हो गई, रेलवे सेक्टर हो गया, उसके अंदर में तो मोटर्स तो यूजुअली मोटर्स तो बहुत सारी जगह काम आती हैं, सो जो अलग अलग सेक्टर्स में काम आती हैं। तो इसी तरीके से ये कंपनी जो है स्टॉक मार्केट से पैसे उठाना चाह रही है लगभग 168 करोड़ के आसपास में। कंपनी का नाम हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं, Gala Precision Engineering. तो कंपनी का जो आईपीओ है वो सेकंड ऑफ सितंबर से फोर्थ ऑफ सितंबर के बीच में खुलने वाला है और कंपनी ने कट ऑफ प्राइस सेट किया पाँच सौ उनतीस रुपये। अब यहाँ पे से इसमें से 135 करोड़ रुपीज़ ही कंपनी के पास जा रहे हैं, बाकी 32 करोड़ वर्थ ऑफ शेयर जो है कंपनी के प्रमोटर लोग यहाँ पर, promoters and individual share holder जिनके पास में पहले से शेयर्स थे या पहले खरीद लिए थे ऑफलाइन मार्केट से, वो यहाँ पर कुछ अपने शेयर्स बेच रहे हैं। कंपनी जो अपनी वैल्यू लगा रही है वो 670 करोड़ की ही लगा रही है आज के दिन, फ्यूचर के अंदर में और बढ़ सकती है, देर आर चांसेस। अब यहाँ पे इस वीडियो के थ्रू हम लोग कंपनी का कंपेयर भी करके देखेंगे, ऑलरेडी जो लिस्टेड कंपनी है इसी सेक्टर में काम करने वाली, और जो मेन रीज़न कंपनी बता रही है ये पैसे उठाने के पीछे, तो वो है कि ये एक नया इनको प्लांट मैन्युफैक्चरिंग प्लांट खोलना है, नई फैसिलिटी खोलनी है तमिलनाडु के अंदर में, जिसके अंदर में ये हाई टेंसाइल फास्टनर्स जो होते हैं, जो जो कंपनियां होती हैं, जो इंजन्स होते हैं, मोटर्स होती हैं, उनके अंदर में काफ़ी सारे स्क्रू होते हैं, स्क्रू टाइप के होते हैं, वो स्क्रू बहुत ही प्रिसीजन के साथ में बनाने पड़ते हैं और वो भी अलग अलग मेटल के बनाने पड़ते हैं ताकि इंजन ख़राब ना हो, लॉन्जिटिविटी बनी रहे, और वो स्ट्रॉन्ग भी होते हैं क्योंकि जो प्रेशर होता है उसको बेयर करने वाला, यूजुअली स्क्रू टूट भी जाते हैं ज़्यादा प्रेशर के साथ में, तो वो अच्छे लेवल के जो स्क्रूज होते हैं, फास्टनर्स जिनको हम बोल सकते हैं, हेक्स बोल्ट्स भी होते हैं, ये कंपनी बनाने का काम इस ये कंपनी का बनाने का काम करती भी है और नई मैन्युफैक्चरिंग जो फैसिलिटी लगानी है वो भी इसी के प्रोडक्शन के लिए लगानी है, जो कि अच्छा है कंपनी को फ्यूचर के अंदर में रेवेन्यू और जनरेट करके देगा। और साथ में एक दो नेक्स्ट रीज़न कंपनी ने बताया हुआ कैपिटल एक्सपेंडिचर रिक्वायरमेंट, जो कि नए जो जो नया फैसिलिटी बना रही है उसके लिए नई इंडस्ट्री, वो जो प्लांट एंड मशीनरी चाहिए होगी वो उसके लिए भी, और साथ में एक नई जो महाराष्ट्र के अंदर में ऑलरेडी इनकी जो जो फैसिलिटी है वहाँ पर इनको मशीनरी वगैरह और चाहिए, उसके लिए पैसों की ज़रूरत है। दूसरा नेक्स्ट पचपन करोड़ का इनके ऊपर में आज के दिन लोन है, उसको भी कुछ ना कुछ हद तक चुकाना है। तो ये बेसिक रीज़न कंपनी ने बताया जो कि डेफिनेटली दिख रहे हैं फ्यूचर में कंपनी को हेल्प करेंगे। अब थोड़ा सा आरएचपी के ऊपर नजर नज़र डाल लेते हैं कि किस तरीके से आरएचपी में हमें डिटेल्स देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पर कंपनी के जो मेन कर्ता धर्ता हैं इस कंपनी के, वो हैं किरीत विशनजी गाला, ठीक है। अगर ये कुछ और नाम से गला गाला तो I am sorry, मैं सही नाम पढ़ पा रहा हूँ कि नहीं, I don't know.
सो मेन करता धरता यही है, इनके पास में 27% के आसपास में इनके शेयर होल्डिंग है आज के दिन। और जो मेन जो, जो बेच रहे हैं, राइट, जो शेयर होल्ड, जो प्रमोटर्स भी बेच रहे हैं कुछ, और कुछ ज़्यादा खास क्वांटिटी में यहाँ पर नहीं बेच रहे, थोड़ी बहुत क्वांटिटी में बेच रहे हैं। बाकी इंडिविजुअल शेयर होल्डर्स भी यहाँ पर कुछ ना कुछ शेयर्स बेच रहे हैं। नेक्स्ट अगर देख लेते हैं कि कंपनी के ऊपर जो लिटिगेशंस हैं, केस वेस वगैरह हैं, तो ये कुछ ज़्यादा खास इनके ऊपर में नहीं है। टैक्स से रिलेटेड कुछ केस हैं कंपनी के ऊपर 7, जिसमें पैसा अटका हुआ है 4 करोड़ के आसपास में, जो खर्चा हो सकता है। और बाकी एक कंपनी ने लिटिगेशन क्रिमिनल केस कर रखा है किसी और पे। बाकी कंपनी के ऊपर में कुछ खास केसेस वगैरह नहीं है। नेक्स्ट अगर देखते हैं कंपनी जहाँ पे काम करती है वो उन प्रॉपर्टीज़ में से जो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ हैं उनमें से कंपनी के पास में दो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ जो हैं वो कंपनी द्वारा ओन्ड है। बाकी जितनी भी जैसे ये रजिस्टर्ड ऑफिस हो गया, ये सारी के सारी जो प्लेसेस हैं वो सारी की लीज पर हैं, ओन्ड नहीं है। कंपनी की एक, एक ब्रांच ऑफिस भी है जो कि जर्मनी के अंदर में भी है, जो कि कंपनी को मदद करती है इंटरनेशनल मार्केट में सेल करने के लिए, वो भी लीज पर ही है। आज के दिन कंपनी में जो एम्प्लॉयज़ काम करते हैं परमानेंट बेसिस पे, जो कंपनी के एम्प्लॉयज़ हैं वो हैं 294 और बाकी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे 390 लोग काम और करते हैं। अब कंपनी के आज के दिन देखा जाए तो दो सब्सिडरीज हैं, मतलब कंपनी सबसे मेन, उसके नीचे दूसरी सब्सिडरी और उसके नीचे एक सब्सिडरी और है। इस टाइप से तीन सब्सिड दो सब्सिडरीज हैं कंपनी की, जिसमें से एक स्टेप डाउन सब्सिडरी और एक मेन सब्सिडरी है। जो मेन सब जो मेन सब्सिडरी वो है Gala Spring L L P. L L P के होता है limited liability partnership. And second जो सब्सिडरी है वो है grill Gala precision component Shanghai, जो कि चाइना में सब्सिडरी है और इसका जो मेन मालिक है वो कौन सी कंपनी है, गाला स्प्रिंग एल एल पी। और एल इस गाला स्प्रिंग एल एल पी के मालिक कौन है, जो आईपीओ लेके आ रही है वो कंपनी। इनसे भी कंपनी रेवेन्यू जनरेट करती है, बट खास अभी अभी जो डेटा है उसके अकॉर्डिंग कम ये जो सब्सिडरीज हैं कुछ खास रेवेन्यू जनरेट कर नहीं रही हैं कंपनी के लिए। नेक्स्ट अगर देखते हैं यहाँ पर तो अब हम थोड़ा सा आरएचपी की जो B N L P N L statement है, जो बैलेंस शीट है, उसके ऊपर हम एक बार नज़र डाल लेते हैं। तो पी एन एल स्टेटमेंट को देखते हुए हमें क्या नज़र आता है यहाँ पर, तो कंपनी की जो बैलेंस शीट है उसकी पूरी की साइज़ है 188 करोड़ रुपीज़, मतलब इतना पैसा जो है कंपनी के अंदर में आज के दिन लगा हुआ है। अब उस पूरे एक सौ अट्ठासी करोड़ रुपए में से जो इन्वेस्टर्स का पैसा है वो कितना है, 104 करोड़ रुपए। बाकी जो 88 करोड़ रुपीज़ हैं वो किसके हैं, 84 करोड़ रुपीज़ के आसपास में वो उधारी का पैसा है। जैसे माल उठा लिया उधारी में पैसा है, और जो लोन उठा लिया तो उससे कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर रखा है। वो जो पैसा है वो लगा हुआ कहाँ पे है, तो जिसमें से 41 करोड़ रुपए तो लगे हुए हैं ये जो प्लांट वगैरह खड़े कर रखे हैं, फैक्ट्री सेटअप कर रखा है उसके अंदर में कर रखे हैं। 18 करोड़ रुपए हैं इंटेंजिबल एसेट्स की फॉर्म में पड़े हुए हैं, और 57 करोड़ रुपीस की इन्वेंट्री पड़ी हुई है, 46 करोड़ रुपीस के ट्रेड रिसीवेबल्स पड़े हुए हैं, जहाँ पर कुछ ज़्यादा खास दिक्कतें नज़र नहीं आ रही हैं।
नेक्स्ट अगर आप देख लेते हैं कि जो एक चीज़ हमारे सामने और आई हुई है जो कि हमें पीएनएल स्टेटमेंट में देखने को मिलेगी, जो कि पीएनएल स्टेटमेंट एक बार चेक करते हैं। तो यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा कंपनी का जो रेवेन्यू है पिछले साल के मुकाबले इस साल बढ़ा है, बट अगर हम यहाँ पर देखते हैं प्रॉफिट फॉर द ईयर के अंदर के, तो पिछले साल 24 करोड़ का कंपनी ने नेट प्रॉफिट जनरेट किया, जो कि इस साल जो है 22 करोड़ का ही रहा। तो इसके पीछे रीज़न क्या नज़र आता है, तो कंपनी ने रीज़न बताया है कि पिछले साल हमने कुछ एक्सेप्शनल आइटम से हमारा प्रॉफिट हो गया था, जिसकी वजह से हमें जो नेट प्रॉफिट है वो बढ़ गया था एक्सेप्शनल आइटम्स की वजह से। और इस साल हमारा एक्सेप्शनल आइटम से कोई प्रॉफिट हुआ नहीं कुछ खास, जैसे यहाँ पे हम लोग देख पा रहे हैं ninety nine crore seven lakh rupees का एक्सेप्शनल प्रॉफिट, यहाँ पर इस साल जो है ढाई करोड़ के आसपास का एक्सेप्शनल नुकसान हो गया है, इसकी वजह से हमारे जो प्रॉफिट्स हैं वो भी घट गए हैं। बाकी जो रेवेन्यू, जो प्रॉफिट जो हमें बिजनेस एक्चुअल जो बिजनेस से जनरेट होता है उसमें ज़्यादा खास फर्क हमें नहीं आया है, उसमें तो बढ़ोतरी ही देखने को मिली है, ऐसा कंपनी का कहना है। Now that's very good. Actual जो बिजनेस है उसमें नुकसान नहीं होना चाहिए, वहाँ अगर नुकसान चालू हो गया तो फिर तो क्या ही फ़ायदा कंपनी का। अब अगर एक बार हम लोग थोड़ा कंपेरिजन भी करके देख लेते हैं कंपनी को दूसरी जो ऑलरेडी लिस्टेड मार्केट में, तो मार्केट ने कंपनी को क्या वैल्यू दे रखी है इस टाइप की कंपनियों को, तो उसके लिए हमें देखना पड़ेगा कंपेयर करके। तो यहाँ पे उसके लिए हमें पी और पीबी रेशियो निकालना पड़ेगा। तो कमाई आज के दिन कितनी की है कंपनी ने, that is two point sorry बाईस करोड़ रुपए की नेट प्रॉफिट कंपनी ने कमाया है और 670 की वैल्यू लगाई है, तो इससे हमें पी रेशियो मिल जाएगा। तो हमें मिल रहा है थर्टी का पी रेशियो मिल रहा है, और यहाँ पर इस कंपनी का है थर्टी सिक्स का पी रेशियो। दूसरी जो कंपनियाँ हैं उनका भी एक बार चेक कर लेते हैं, वन सेकेंड, इसका है फोर्टी सिक्स का एस के एफ इंडिया, एंड इस कंपनी का है ट्वेंटी फोर का, और रत्नवीर प्रिसीजन ये भी सेम सा ही काम करती है, स्टडिंग टूल्स का है थर्टी थ्री का। सो बेसिकली देखा जाए तो वहीं पर कमाई कर रही है, जो मतलब कंपनी ने अपनी जो वैल्यू लगाई है आईपीओ में, मार्केट कैप लगाया है, वो जो वो जितनी कमाई कर रही है उसके हिसाब से ही लगाया है, जो ऑलरेडी लिस्टेड मार्केट कंपनियों को वैल्यू दे रखी है मार्केट ने। बट एक ये रत्नवीर प्रिसीजन इंजीनियरिंग इस ये जो ज़्यादा अच्छी कमाई कर रही है, अगर इसकी बात करते हैं तो ये फ्यूचर में किस तरीके से कर सकती है काम, तो उसके लिए हम अलग से एक वीडियो बना लेंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं होती। तो बाकी अगर दूसरा पीबी रेशियो की जो आज के दिन जो कंपनी की नेटवर्थ है उसके हिसाब से कंपनी ने कितनी ज़्यादा वैल्यू लगाई, क्योंकि दो टाइप की हम लोग कंपेरिजन करते हैं पी पी बी। पी का मतलब हो गया कि कमाई के हिसाब से कितनी वैल्यू लगा रही है, दूसरी होती है कि कंपनी के आज के दिन एसेट्स जो नेटवर्थ है उसके हिसाब से कंपनी ने कितने गुना ज़्यादा वैल्यू लगाई है, राइट। तो दोनों का ही महत्व होता है अपनी जगह पे। तो यहाँ पे 135 करोड़ रुपए और आ जाएंगे और 104 करोड़ रुपए पहले से पड़े हुए हैं, तो ये हो गए 240 करोड़ के लगभग। हम 230 करोड़ मान लेते हैं खर्चा वर्चा निकालने के बाद में।
तो ये हो गया 2.9 का पीबी रेशियो, जिसको कंपेयर करके देखते हैं तो 3.94, 9.6, 3.38 और 4.45। सो पीबी रेशियो के अंदर में कुछ ना कुछ थोड़ी बहुत वैल्यू देखने को हमें मिल रही है, जिसकी वजह से हम लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ से 20-30% के आसपास ऊपर का छलांग स्टॉक ले सकता है based on PB ratio. P ratio में तो कुछ ज़्यादा छलांग में देखने को मिल नहीं रही है, कोई 10-15% का ले ले तो ले ले। तो यहाँ पे ओवरऑल जो ऊपर का बेस्ड ऑन कंपैरिजन हमें 30% तक का मिल रहा है पी पीबी रेशियो के हिसाब से। बाकी अभी देखो आने वाला जो टाइम है वो इंजीनियरिंग कंपनियों का ही है, ये तो साथ देखने को मिल रहा है, क्लियर कट देखने को मिल रहा है। यही कंपनियां आगे फ्यूचर में बहुत अच्छा करने वाली हैं और कर सकती हैं, और आज के दिन भी बहुत अच्छा कर रही हैं। तो लॉन्ग टर्म व्यू जो मेरा है इसको पॉजिटिव है देखते हुए, और शॉर्ट टर्म व्यू भी कंपनी को देखते हुए पॉजिटिव है जिस तरह से सेक्टर चल रहा है। So I am positive in long term and short term both, but धीरे धीरे इसके अंदर में उछाल आ सकता है, धीरे धीरे ग्रोथ आ सकती है। दैट्स ऑल। कल फिर मिलते हैं नए इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ में। See you tomorrow.